Hello dear friends, welcome to exam Guru ji. So आज हम आपके लिए SSC JE का 2022 में एक एग्ज़ाम हुआ था नवंबर में, उसका आपके लिए प्रीवियस ईयर का QUESTION PAPER लेके आए हैं। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ऐसे ही वीडियो के लिए सब्सक्राइब अभी कर लीजिए। और अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप टेक्स्ट बुक की एक ऐप है, वहाँ पर जाकर इसकी पीडीएफ जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। मैंने भी वहीं से डाउनलोड की है ये। सो, यहाँ पर हम आपको डिटेल में आंसर प्रोवाइड करेंगे। बाकी आपको पता है कि आंसर जो है यहाँ पे दिया हुआ है, लेकिन फिर भी हम यहाँ पे जो है आपको डिटेल में आंसर प्रोवाइड करेंगे ताकि आपको थोड़ा बहुत और भी नॉलेज है वो मिल सके। सो, हमारा जो फर्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया था, which of the following standard modular size of common building brick as per Indian standard. Indian standard के अकॉर्डिंग uh, जो स्टैंडर्ड मॉडुलर साइज होता है ब्रिक का वो क्या होता है। सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए ऐसे क्वेश्चन सॉल्व करने से पहले कि भाई हमारी जो ब्रिक होती है वो कितने तरह की होती है। तो वो यहाँ पर मॉडुलर के अकॉर्डिंग दो तरह की होती है। एक होती है मॉडुलर ब्रिक जो यहाँ पे पूछा गया है मॉडुलर ब्रिक, एंड एक होती है नॉन मॉडुलर ब्रिक। तो नॉन मॉडुलर जो होती है उसमें सिर्फ एक ही साइज आता है जो जिसको आप कन्वेंशनल साइज की ब्रिक बोलते हैं। कन्वेंशनल साइज की जो ब्रिक होती है वो नॉन मॉडुलर ब्रिक्स में आता है। तो जो कन्वेंशनल साइज की ब्रिक होती है उसका जो साइज होता है 22.4 सेंटीमीटर बाय 11.4 बाय 7.6 सेंटीमीटर, ये साइज होता है कन्वेंशनल ब्रिक का, जिसको आप नॉन मॉडुलर ब्रिक बोलते हैं। अब जो मॉडुलर ब्रिक होती है वो उसमें भी दो टाइप हैं, एक स्टैंडर्ड साइज़ की होती है, दूसरी होती है नॉमिनल साइज़ की। तो यहाँ पे देखिए स्टैंडर्ड के बारे में पूछा गया तो स्टैंडर्ड का साइज़ जो होता है वो यहाँ पर आंसर में दिया गया है, और जो नॉमिनल साइज़ की ब्रिक होती है उसमें आप प्लस मोर्टार भी ऐड कर देंगे तो हमारी वो नॉमिनल साइज़ की ब्रिक बन जाती है। कॉमन क्वेश्चन है, लेकिन आपको फिर भी क्वेश्चन जो है मैंने आपको यहाँ पे डिटेल में आंसर बताने की कोशिश की है। नेक्स्ट वन क्वेश्चन हम यहाँ पे देखते हैं, एक न्यूमेरिकल पूछा गया है। न्यूमेरिकल क्या था, R L of point A is hundred metre. R L, R L जो है रिड्यूस लेवल, जिसको आप आर एल बोलते हैं, वो रिड्यूस लेवल होता है। ए पॉइंट का 100 मीटर है and its back side B S जो है कितना है 2 मीटर दिया गया है। If the next reading at the change point, जो नेक्स्ट रीडिंग है चेंज पॉइंट की वो 1.5 मीटर है, the then the reduce level of change point, change point का जो रिड्यूस लेवल होता है वो क्या होगा भाई, चेंज पॉइंट का रिड्यूस लेवल क्या होगा। Very very important question. So ऐसे क्वेश्चन जब भी आपको एग्जाम में पूछ जाते हैं तो आपको सिर्फ सबसे पहले क्या फाइंड आउट करना होता है, height of instrument. Height of instrument से भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है कि भाई हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट जो होता है वो क्या क्या होता है, तो वो होता है reduce level plus back side. Reduce level plus back side जो होती है वो हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट होता है। तो हमारे पास हाइट, हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट क्या आ गया, रिड्यूस लेवल कितना है हमारे पास, हंड्रेड है, हंड्रेड एंड बैक साइड कितनी दी गई है, टू मीटर दी गई है। तो एक सौ दो मीटर हमारे पास हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट आ गया है। अब हमें क्या फाइंड आउट करना है, हमसे पूछा गया है कि भाई जो रिड्यूस लेवल है चेंज पॉइंट का वो फाइंड आउट करना है। रिड्यूस लेवल जो होता है चेंज पॉइंट का वो हमें फाइंड आउट करना है। तो हमारे पास हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट होना चाहिए एंड माइनस हमारे पास जो नेक्स्ट जब आप, अ, चेंज करते हैं जो, जो नेक्स्ट चेंजिंग रीडिंग होती है वो हमें पता होनी चाहिए, यानी कि next reading at the change point, change point पर कितनी है वन पॉइंट फाइव ये हमारे पास दी गई है। हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट हमने फाइंड आउट किया है एक सौ दो माइनस एक पॉइंट पाँच कितना है हमारे पास reduce level of change point का one zero zero point five metre, ये हमारे पास आंसर में यहाँ पे आ चुका है। इजी क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन हम यहाँ पे देखते हैं, consider the following statement and select the correct answer. दो स्टेटमेंट यहाँ पे दी गई है A and one, one and two, तो कौन सी सही है वो हमें बताना है। तो यहाँ पे दोनों ही सही स्टेटमेंट है। अब देखिए क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि which of the following alloy of iron and carbon has the highest yield strength. Highest yield strength किसके पास होती है, यहाँ पे आंसर वैसे तो दिया गया है, लेकिन आपको ये पता होना चाहिए कि भाई जब आप कार्बन का कंटेंट बढ़ाते हैं, कार्बन कंटेंट बढ़ाएंगे तो क्या-क्या बढ़ेगा, हमारी एक तो स्ट्रेंथ जो होती है वो बढ़ती है, हमारे पास जो टफनेस होती है वो बढ़ जाती है, ब्रिटलनेस जो होती है वो भी बढ़ जाती है, लेकिन एक प्रॉपर्टी होती है जिसको आप डक्टिलिटी के नाम से जानते हैं वो कम हो जाती है। कार्बन कंटेंट बढ़ाएंगे डक्टिलिटी कम होगी, लेकिन स्ट्रेंथ टफनेस ब्रिटलनेस जो होती है ये बढ़ती है। जितना ज़्यादा ज़्यादा आपका कार्बन कंटेंट होगा उतनी ज़्यादा आपकी क्या होगी, यील्ड स्ट्रेंथ जो होगी वो होगी। Higher the carbon content higher will be the yield strength. तो इसलिए हाई कार्बन स्टील जो होता है उसमें कार्बन कंटेंट की जो परसेंटेज होता है पॉइंट सिक्स से लेकर टू परसेंट आपको carbon content high carbon steel में देखने को मिलता है। तो ये पॉइंट आपने देखा होगा, ये क्वेश्चन एग्जाम में ये पूछा, पूछा जाता है कि भाई जो रोट आयरन होती है वो प्योरेस्ट फॉर्म होती है आयरन की, उसमें कार्बन कंटेंट पंद्रह परसेंट होता है, तो उसकी डक्टिलिटी जो होती है वो कम होती है। ऐसे क्वेश्चन हमने कई बार आप, आपके सामने लेके आए हैं। तो ये पॉइंट भी आपको पता होना जरूरी है कि भाई हायर कंटेंट जो होगा कार्बन का ज़्यादा होगा तो यील्ड स्ट्रेंथ भी उसकी ज़्यादा ही होगी। कितना होता है ये भी मैंने आपको यहाँ पे बता दिया है, ये पॉइंट भी आप अपने दिमाग में रख लीजिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। वैसे कास्ट आयरन जो होता है सबसे ज़्यादा उसमें ही होती है, दो से चार परसेंट उसमें होती है कास्ट आयरन जो होता है।
तो जिसने भाई चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक वो कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस भी कर लीजिए। तो क्वेश्चन क्या बोल रहा है यहाँ पे, एक concrete design mix with low water cement ratio, water cement ratio क्या है, कम है, and also using larger aggregate result in, क्या हमें रिजल्ट देता है। तो जब भी हम कंक्रीट मिक्स डिज़ाइन की बात करते हैं तो उसमें हमारे पास वाटर सीमेंट रेशो जो है वो कम है, तो उससे क्या होता है कि भाई हमारा जो है कंप्रेसिव स्ट्रेंथ जो होती है वो बढ़ती है, कंप्रेसिव स्ट्रेंथ इंक्रीज होती है। वाटर सीमेंट रेशो कम होगा तो क्या होगा, कंप्रेसिव स्ट्रेंथ बढ़ेगी। ऐसे ही अगर आप बड़े-बड़े साइज के एग्रीगेट यूज करते हैं तो उससे क्या होगा कि लेस सरफेस एरिया जो होगा आपके पास होगा, तो इससे क्या होगा, पा-, पानी की जो डिमांड होगी वो कम हो जाएगी, तो हमारी वर्केबिलिटी जो होती है वो इंक्रीज हो जाती है at the water cement ratio जो हमारे पास दिया हुआ होता है। वाटर की डिमांड कम हो रही है अगर आप लार्जर एग्रीगेट को यूज कर रहे हैं, तो ऐसे ही यहाँ पे भी देखिए वाटर सीमेंट रेशियो कम है तो हमें स्ट्रेंथ जो है वो देखने को मिल रही है। Option second is the correct answer बन जाएगा। अब यहाँ पे नेक्स्ट एक न्यूमेरिकल पूछा गया है कि water is flowing through a pipe of six centimetre diameter under a pressure, हमारे पास प्रेशर भी गिवन है यहाँ पर, एंड विद मीन वेलोसिटी कितनी है, वेलोसिटी टू मीटर पर सेकेंड की दी गई है। फाइंड द टोटल हेड और total energy per unit weight of the water at a cross sectional which is six metre above the datum line, datum line के अकॉर्डिंग। तो आपको पता है कि ये क्वेश्चन जो है बर्नौलीज इक्वेशन जो है उसके अकॉर्डिंग पूछा गया है। तो उसके अकॉर्डिंग जो, अ, सम होता है प्रेशर एनर्जी का, काइनेटिक एनर्जी का, पोटेंशियल एनर्जी का, अ, स्टीम लाइन के अकॉर्डिंग वो कांस्टेंट होता है। तो P बटे P G plus V square over two G plus Z, ये फॉर्मूला है बर्नौलीज इक्वेशन के according, sum of pressure, energy का, काइनेटिक एनर्जी का एंड पोटेंशियल एनर्जी का। तो इसमें आप वैल्यू पुटअप करेंगे तो आपके पास आंसर जो है वो आ जाएगा। जैसे कि हमारे पास यहाँ पे, अ, प्रेशर कितना दिया गया है, ये दिया गया है, देखिए प्रेशर दिया गया है P बटे जी जो है यहाँ पर थाउजेंड आएगा, प्लस वी वेलोसिटी हमारे पास गिवन है टू, तो ये कांस्टेंट है, जी, अ, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है नाइन पॉइंट एट वन होती है, एंड प्लस, अ, यहाँ पे जेड की जगह सिक्स आएगा हमारे पास। तो यहाँ पर आप इस क्वेश्चन को फाइंड आउट करके हमारे पास आंसर जो है वो ये आ जाएगा, आप इसको फाइंड आउट कर सकते हैं। अगला देखिए, considering maximum and minimum stress at the base of the dam, आप कंसिडर कर रहे हैं maximum and minimum stress at the base of dam, it will be correct to assume that, क्या एज्यूम करेंगे आप?
तो maximum stress in reservoir empty condition is expected at heel of the base. Maximum stress in reservoir empty condition is expected at heel of the base, यहाँ पर आप कंसिडर करते हैं, ऑप्शन वन हमारा यहाँ पे आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट वन क्वेश्चन देखिए, एज पर हमारे इंडियन स्टैंडर्ड के according what is the minimum sorry maximum free water cement ratio of an M twenty grade of reinforce cement concrete under mild explode condition के लिए, माइल्ड कंडीशन के लिए एम ट्वेंटी रेनफोर्स का ग्रेड आप यूज कर रहे हैं, मैक्सिमम फ्री वाटर रेशो जो होता है वो क्या होता है? तो ये मैक्सिमम फ्री वाटर रेशो आपको सभी के बारे में पता होना ज़रूरी है। एम ट्वेंटी के लिए कितना होता है, एम ट्वेंटी फाइव के लिए कितना होता है, एम थर्टी के लिए कितना होता है, एम थर्टी फाइव के लिए कितना होता है एंड लास्ट में एम फोर्टी के लिए कितना होता है। तो मैक्सिमम फ्री वाटर की अगर हम एम ट्वेंटी की बात करेंगे तो जीरो पॉइंट पचपन होता है, पच्चीस की बात करेंगे तो पॉइंट पचास होता है, तीस की बात करेंगे तो तीस के लिए फोर्टी फाइव होता है, point forty five, and M thirty five के लिए भी पॉइंट फोर्टी फाइव ही होता है एंड एम फोर्टी के लिए पॉइंट फोर्टी होता है। तो ये फ्री वाटर है, वाटर सीमेंट का रेशियो मैक्सिमम। तो एम ट्वेंटी के लिए पूछा है तो हमारे पास पॉइंट फिफ्टी फाइव यहाँ पे देखिए दिया है पॉइंट फिफ्टी फाइव। तो ये तीन चार चीज़ें और भी हैं, इनको भी आप देख लीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया कि plaster of Paris not used in the exterior finishes of structure because, भाई बोल रहा है कि प्लास्टर ऑफ पेरिस जो होता है वो आप बाहर की दीवार जो होती है वहाँ पर नहीं कर सकते हैं, क्यों? क्योंकि बाहर आपको पता है कि एटमॉस्फेयर के कंडीशन में आता है, तो उससे क्या होता है कि बारिश होती है कभी-कभी, तो बारिश जो होती है उससे क्या होता है कि जो हमारा जो प्लास्टर ऑफ पेरिस जो होता है वो पिघल जाता है, घुल जाता है, भाई सोलुबल होता है, इसलिए आप इसको बाहर नहीं कर सकते हैं। तो प्लास्टर ऑफ पेरिस जो होता है एक क्विक सेटिंग जिप्सम टाइप का प्लास्टर होता है, वाइट कलर होता है, आपको पता है। सो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो ये लाइट वेट का होता है, मोर ड्यूरेबल होता है, बहुत दिनों तक चलता है भाई। इसकी जो थर्मल कंडक्टिविटी होती है बहुत कम होती है, थर्मल कंडक्टिविटी भी कम होती है, ये पॉइंट भी इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। फायर को रजिस्ट कर सकता है, ये पॉइंट भी इंपॉर्टेंट है। एंड इसके पास गुड एडेशन होता है फाइबर के साथ, जब भी आप इसको यूज करते हैं तो उसके पास बहुत ही अच्छा एडेशन भी होता है, ये पॉइंट भी इंपॉर्टेंट है, इसको भी देख लीजिए। बाकी तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग मैंने आपको बता दिया कि भाई ये अच्छा है। वैसे बाकी ये एक्सपेंसिव भी होता है, सीमेंट से बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव आपको ये देखने को मिलेगा, क्योंकि आप इसमें फाइबर को भी यूज करते हैं तो प्लास्टर ऑफ पेरिस बहुत ज़्यादा महंगा हो जाता है।
इसके लिए स्किल्ड लेबर की भी जरूरत पड़ती है। ये पॉइंट सारे इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, which of the following statement is is incorrect. कौन सी गलत स्टेटमेंट है हमें ये बताना है भाई, कौन सी गलत है। तो सबसे पहले सही है वो हमें पता होने ज़रूरी है। तो देखिए ए स्टेटमेंट क्या बोल रही है, seepage drain reduce the chance of water logging. Water logging आपको पता है कि क्या होता है, सो ये बिल्कुल सही बात है। सीपेज ड्रेन ड्रेन जो होती है वो पानी का चांसेस जो होता है उसको कम कर देती है। Water logging makes the land more productive, भाई ये तो गलत है। वाटर लॉगिंग होगी तो उससे जो क्रॉप्स होती है उस वो कम हो जाती है, उसकी प्रोडक्शन कम हो जाती है। यहाँ पे बोल रहा है कि मोर प्रोडक्शन होती है, कहाँ से होगी भाई, वाटर लॉगिंग एरिया में नहीं होती है, तो ये गलत स्टेटमेंट है, एक तो गलत हो गया। दूसरा देखिए, फर्टिलाइजर यूज्ड इन इरिगेशन में contribute in various way to help the problem of water pollution, ये बिल्कुल ही क्या है, सही स्टेटमेंट है। And water logging is cause due to the presence of permeable strata, permeable strata की वजह से बोल रहा है कि वाटर लॉगिंग होती है, तो ये भी गलत है। Option B and D is the correct answer, ये इनकरेक्ट है, बाकी दो जो बताई है ए एंड सी ये बिल्कुल सही है। सो, यहाँ पर मैं आपको इफेक्ट बता बता देता हूँ कि वाटर लॉगिंग के क्या क्या इफेक्ट पड़ते हैं। तो जो प्लांट पौधे होते हैं उसकी ग्रोथ में आपको कमी देखने को मिलती है, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। एंड जब भी आप खेती बाड़ी करते हैं तो उसमें आपको बहुत सारी कठिनाइयाँ देखने को मिलती है। एंड जो आ, हमारे पास पौधे जो होते हैं वो बढ़ने की जगह घटते हैं। आप जैसे कि देखते होंगे आप कि भाई कभी किसी जगह पर बहुत सारे पौधे हुआ करते थे लेकिन बहुत कम हो गए हैं, तो वो वाटर लॉगिंग के कारण ही हो सकता है। एंड जो सॉइल का टेम्परेचर होता है वाटर लॉगिंग की वजह से वो कम हो जाता है। आपको पता है कि ये भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है कि भाई अगर टेम्परेचर बढ़ेगा तो सॉइल का जो टेम्परेचर है वो क्या होगा, सॉरी वाटर लॉगिंग की वजह से सॉइल का टेम्परेचर क्या होता है, कम होता है, बढ़ता है, इस तरह से एग्जाम में क्वेश्चन जो है पूछा गया था। एंड जो मलेरिया का इफेक्ट होता है वो भी बढ़ना लगता है, इनके मलेरिया के मामले जो होते हैं वाटर लॉगिंग की वजह से वो भी बढ़ने लगते हैं। तो ये चार पांच पॉइंट हैं वाटर लॉगिंग के बारे में, ये आप अच्छी तरह से देख लीजिए, एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है इसको लेकर भी। अगला देखिए, if a cantilever beam of length L is subjected to a couple M शून्य at the free end then then क्या होगा, beam has constant bending moment throughout. Option ये second is the correct answer हो जाएगा।
अब ये क्वेश्चन देखिए दोबारा से इसी ही एग्जाम में पूछा गया है। The nominal size of standard modular brick including mortar, including mortar, including mortar मैंने आपको बताया था फर्स्ट ही क्वेश्चन में कि उसको आप नॉमिनल साइज की ब्रिक बोलते हैं, नॉमिनल साइज की, जिसका जो साइज होता है twenty by ten by ten centimetre होता है, ये होता है। ऑप्शन थर्ड हमारा इस क्वेश्चन में आंसर बन जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। अब अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, according to the limit state of collapse for RC structure, limit state of collapse के according RC structure, the value of partially safety factor should be taken as, partially safety factor should be taken as, कितना लेते हैं आप पार्शियली सेफ्टी फैक्टर के लिए? तो कंक्रीट के लिए 1.5 लेते हैं, स्टील के लिए 1.15 लेते हैं, लेकिन हमारे पास एक फैक्टर ऑफ सेफ्टी भी होता है, ये पार्शियली है, एक फैक्टर ऑफ सेफ्टी होता है। कंक्रीट के लिए आप 3 लेते हैं, स्टील के लिए 1.78 से लेकर 1.80 लेते हैं। तो ये तीनों भी इंपॉर्टेंट है, दोनों भी इंपॉर्टेंट है भाई, तीनों नहीं, तो ये भी आप अच्छी तरह से देख लीजिए। अब देखिए ऐसे ही दो क्वेश्चन बन सकते हैं आपके, कैसे? The maximum value of effective slenderness ratio as per हमारे इंडियन स्टैंडर्ड 800 के अकॉर्डिंग फॉर टेंशन मेंबर के लिए। देखिए टेंशन मेंबर के लिए in which a reversal of direct stress occur due to load other than wind और seismic forces, other than wind और सिस्मिक फोर्सेस के अकॉर्डिंग टेंशन मेंबर के लिए रिवर्सल के केसेस में यहाँ पे 180 आंसर होता है। लेकिन एक कंप्रेशन मेंबर के लिए भी होता है, compressive load resulting from dead load and imposed load के लिए, dead load and imposed load के लिए भी 180 ही होता है हमारे पास मैक्सिमम स्लेंडरनेस रेशो। तो दोनों के लिए 180 होता है, इसको अच्छी तरह से ध्यान में रखिए क्वेश्चन को। लेकिन हमारे पास एक टेंशन का ही केस आता है, सिंपल टेंशन, टेंशन के लिए, तो उसके लिए 400 होता है सिंपल टेंशन के लिए। Member always under tension, always under tension. लेकिन यहाँ पे क्या था, reversal of direct stress due to load other than wind और सिस्मिक फोर्सेस के लिए 180 होता है, लेकिन डायरेक्ट जो अंडर टेंशन में होगा ऑलवेज उसके लिए 400 होता है। तो ये दोनों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है तीनों। सो, हमें क्या फाइंड आउट करना है यहाँ पर, रेडियस हमारे पास गिवन है, तो हमें क्या फाइंड आउट करना है, लेंथ ऑफ द कॉर्ड, चोर्ड या फिर कॉर्ड एक ही बात है। तो यहाँ पे चोर्ड की लेंथ हमें फाइंड आउट करनी है कि क्या होगा भाई। यहाँ पर दो हमारे पास केसेस आते हैं। If the length of the chord is 20 metre, तब आप कौन सा फॉर्मूला यूज करेंगे, 11 ये 46 डिवाइड बाय रेडियस। रेडियस हमारे पास यहाँ पे गिवन है। अगर 30 मीटर की चेन होगी, लेंथ होगी, तो आप यूज करेंगे सतारह नाइनटीन, सत्रह नाइनटीन डिवाइड बाय आर रेडियस हमारे पास दिया गया है। आप दोनों में वैल्यू पुटअप करेंगे, यहाँ पे आर की जगह 688 फाइंड आउट करेंगे तो हमारे पास आंसर जो होगा 30 मीटर की चेन होगी तो 2.5 आंसर जो है वो आ जाएगा, क्योंकि ये 20 वाला लेंगे तो हमारे पास 1.66 यहाँ पे कहीं भी ऑप्शन में नहीं दिया गया है। जैसे कि यहाँ पे देखिए 20 मीटर की 2 है डिग्री है एंड 2.5 है, तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। आप इसको फाइंड आउट कर सकते हैं। तो देखिए when only one point is available for orientation then orientation is done by, किसके द्वारा की जाती है? जब कोई भी पॉइंट ओरिएंटेशन के लिए अवेलेबल ना हो तो आप थ्रू कंपास को यूज करते हैं। वैसे ओरिएंटेशन तो आप प्लेन टेबल से भी कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर एक मेन पॉइंट मेंशन किया गया था तो उसके अकॉर्डिंग हमारा आंसर यही होगा। अब अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, the addition of Portland of fly ash in the mix design result in reduction in, किसको कम करता है भाई? जब आप जो फ्लाई ऐश होती है उसको किसी मिक्स डिज़ाइन में ऐड करते हैं तो वो किसको कम करता है? सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ कि भाई वो किसको इम्प्रूव करता है या फिर इंक्रीज़ करता हूँ, उसके बाद रिडक्शन किसको करता है यानी कि कम किसको करता है। तो इम्प्रूव लिखिए। सबसे पहले फ्लाई ऐश को जब आप मिक्स डिज़ाइन में ऐड करते हैं तो वो वर्केबिलिटी को इम्प्रूव करेगा, वर्केबिलिटी लिख लीजिए, एंड अल्टीमेट स्ट्रेंथ जो होती है उसको भी बढ़ाता है, ड्यूरेबिलिटी जो होती है उसको भी ये बढ़ाता है, हमारे पास इनिशियल सेटिंग टाइम जो होती है उसको भी ये बढ़ाता है। ये चार पॉइंट हैं, workability, ultimate strength, durability and initial setting time, इन चारों को ये बढ़ाता है। जबकि जिसको कम करता है, रिडक्शन करता है, डिक्रीज करता है, वो होती है वाटर की डिमांड जो होती है एंड हीट ऑफ हाइड्रेशन जो होती है उसको कम करता है, एंड ड्राइंग श्रिंकेज जो होता है इसको भी ये कम कर देता है, परमेएबिलिटी जो होती है इसको भी ये क्या कर देता है, कम कर देता है, एंड केमिकल अटैक जो होता है इसको भी ये कम कर देता है, केमिकल अटैक। देखिए यहाँ पे कौन-कौन से ऑप्शन दिए गए हैं, परमेबिलिटी दी गई है, केमिकल अटैक दिया गया है, हीट ऑफ हाइड्रेशन दिया गया है, बाकी इनिशियल सेटिंग टाइम तो ये आपको पता है कि बढ़ाता है। तो रिडक्शन के लिए 1 2 3, 1 2 3 ऑप्शन यहाँ पे दिए गए हैं। तो ये 4 5 6 7 जितने भी ऑप्शन मैंने आपको बताए हैं इन सभी पॉइंट को आप अच्छी तरह से देख लीजिए, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये। अब अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, based on their physical and mechanical property, physical and mechanical property clay bricks are classified into dash classes. Clay की जो ब्रिक होती है वो किसको कितने पार्ट में डिवाइड किया गया है based on physical and mechanical property के अकॉर्डिंग।
तो देखिए उसको चार पार्ट में डिवाइड किया गया है। जो फर्स्ट क्लास की ब्रिक होती है, सेकंड क्लास की होती है, थर्ड क्लास की होती है एंड जो फोर्थ क्लास की जो होती है ब्रिक, उसमें हमारी ओवर बरंट ब्रिक आती है। ओवर बरंट ब्रिक जो होती है वो आती है फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ। फर्स्ट क्लास की जो ब्रिक होती है उसकी जो कंप्रेसिव स्ट्रेंथ होती है वो कॉमन चीज़ है, सभी को पता है कि भाई दस पॉइंट पाँच होती है न्यूटन पर M M square. Second class की जो होती है उसकी कितनी होती है, सात पॉइंट, कई जगह पाँच होता है, कई जगह सात ही होता है, चलो मैं भी सात ही लिखता हूँ। एंड जो थर्ड क्लास की होती है उसकी तीन पॉइंट पाँच होती है कंप्रेसिव स्ट्रेंथ। कॉमन चीज़ें हैं। फर्स्ट क्लास की जो ब्रिक होती है बीस परसेंट पानी एब्जॉर्ब करती है, सेकंड क्लास की बाईस करती है, थर्ड क्लास की पच्चीस परसेंट पानी एब्जॉर्ब करती है। तो ये मैं आपको क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि आपको पता लग जाए कि भाई वो कौन-कौन सी ब्रिक होती है। अब तो आपको याद आ गया होगा कि भाई चार ब्रिक्स आती है फिजिकल एंड मैकेनिकल प्रॉपर्टी में। तो ये, ये होती है ओवर ब्रंट की भी एक ब्रिक होती है जिसको चौथे नंबर पर आती है वो। तो अच्छी तरह से देख लीजिए इस क्वेश्चन को भी। अगला देखिए, which of the following is not a function of cross regulator. Cross regulator के फंक्शन क्या, कौन सा नहीं होता है, इज नॉट ए फंक्शन. तो ऑप्शन फोर यहाँ पे दिया गया है, बाकी ये तीन फंक्शन होते हैं, इसको आप भाई याद कर सकते हैं, इन तीनों को आप याद कर सकते हैं, बाकी चौथे को भूल जाइए। भाई जिसने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस भी कर लीजिए। अब यहाँ पे नेक्स्ट वन क्वेश्चन क्या बोल रहा है, अकॉर्डिंग टू हमारे इस I S code के according the design compressive strength of an axially loaded compression member is based on. Axially compression member के बेस पर क्या होता है, बेस्ड ऑन the, तो वो बेस्ड होती है Parry Robertson formula. Parry Robertson formula जो होता है वो P D is equal to A E into F C D. यहाँ पर ए और ई जो होता है वो क्या होती है, effective sectional area, sectional area होता है A E and F C D जो होता है ये होती है डिज़ाइन कंप्रेसिव स्ट्रेस। तो ये अगर हो सके कि एग्जाम में क्वेश्चन न्यूमेरिकल, न्यूमेरिकल से पूछा जाए तो आपको ये न्यूमेरिकल जो फॉर्मूला है वो पता होना ज़रूरी है। अगला क्वेश्चन देखिए, the shear associated with change of bending moment along the span. Change of bending moment along the span is known as flexure shear. Flexure shear के नाम से जानते हैं। जो बीम होता है उस पर शेयर, फ्लेक्सर शेयर ही लगता है, सब्जेक्टेड टू फ्लेक्सर शेयर, इसलिए ए हमारा आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन में।
अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर क्या बोल रहा है कि which of the following formula explain the calculation of area of earth work using its mean depth, using its mean depth. यहाँ पे एरिया क्या दिया गया है, B D plus S D square, जहाँ पर बी का क्या मीनिंग होता है, breadth of section and D mean depth of section and S D area of side. क्या होता है, सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि भाई एरिया ऑफ अर्थ वर्क जो होता है उसको कैलकुलेट किया जाता है कितने मेथड के द्वारा, कितने मेथड होते हैं मेजरमेंट ऑफ अर्थ के। तो चार मेथड होते हैं, चारों आपको पता होने जरूरी है कि भाई एक होता है mid sectional method, mid sectional method होता है अर्थ वर्क का एरिया फाइंड आउट करना है। एक होता है हमारे पास प्रिज्मोइडल मेथड, प्रिज्मोइडल मेथड, दो मेथड हो गए। एंड, अ, तीसरा होता है एक, अ, सिम्पसन मेथड, सिम्पसन, अ, थ्री बटे एट्थ रूल का मेथड है, इससे भी आप एरिया फाइंड आउट कर सकते हैं अर्थ वर्क का। एंड लास्ट वन होता है ट्रेपेजॉइडल मेथड, ट्रेपेजॉइडल मेथड। तो ये चार मेथड होते हैं, इससे आप अर्थ वर्क का एरिया फाइंड आउट कर सकते हैं। तो इसमें जो हमारे पास यहाँ पर दिया गया है वो पूछा गया है मीन डेप्थ मेथड का, मीन डेप्थ मेथड का। तो मीन सेक्शनल फॉर्मूला ये दिया गया है, ऑप्शन फोर हमारे पास आंसर हो जाएगा। मिड सेक्शन फॉर्मूला हमारे पास फर्स्ट ही, इससे आप फाइंड आउट कर सकते हैं। ये फॉर्मूला जो होता है वो इसका, इसके अंदर आता है। सो, इसको फाइंड आउट करने के बाद यहाँ पे आप एल लेंथ जितनी दी गई है हमारी रोड की, तो लेंथ एल कर देंगे आप, तो आपके पास वॉल्यूम ऑफ अर्थ वर्क आ जाएगी। अब देखिए क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि what is meaning of biaxial stress. Biaxial stress का क्या मीनिंग होता है? बायएक्सियल स्ट्रेसेस का मीनिंग जो होता है only two normal stresses are present, only two normal stresses present in biaxial stress, उसको आप बायएक्सियल स्ट्रेस बोलते हैं। तो स्ट्रेस एक्टिंग टू एक्सिस, दो नॉर्मल स्ट्रेसेस प्रेजेंट है भाई, तो इसलिए ए हमारा आंसर होगा। अब अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, which of the following is the main function of submerge curb in rural road. भाई सबमर्ज कर्व जो होता है ये रूरल रोड में ही प्रोवाइड किया जाता है, सिर्फ फ्लेक्सिबल पेमेंट में ही हमें ये प्रोवाइड करते हैं। फ्लेक्सिबल पेमेंट जो होता है इसमें, इसमें प्रोवाइड करते हैं, ये प्रोवाइड किया जाता है जो पेमेंट की जो एज होती है, edge and edge and shoulder के बीच में ये प्रोवाइड किया जाता है, एज एंड शोल्डर के बीच में ये सबमर्ज कर प्रोवाइड किया जाता है। ये प्रोवाइड किया जाता है स्टेबिलिटी जो होती है फ्लेक्सिबल पेमेंट को देने के लिए, या फिर lateral confinement to the base course को प्रोवाइड करने के लिए प्रोवाइड किया जाता है। इसलिए ऑप्शन ए हमारा आंसर बन जाएगा। स्टेबिलिटी जो होती है उसको देने के लिए या फिर कन्फाइनमेंट जो होती है उसको देने के लिए प्रोवाइड किया जाता है। कहाँ पर प्रोवाइड किया जाता है ये भी इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन देखिए, a phenomenon of rise of fall of liquid level in capillary tube is called a capillary capillarity in non wetting liquid. Example mercury. What is the relation between cohesion of mercury and adhesion between mercury and capillary tube? तो cohesion is greater than adhesion, option 4। अगला देखिए, in which type of weir is the excess energy of overflowing water dissipated by means of the hydraulic jump? तो वो सिर्फ कंक्रीट वियर विद ग्लेसिस में ही होता है। सेकंड इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। सो, यहाँ पर एक न्यूमेरिकल पूछा गया है थ्री फेस डायग्राम के ऊपर partially saturated soil. Partially saturated soil जो होता है उसमें भाई हवा भी होती है, वाटर भी होता है एंड सॉइल भी होता है, तो उसको पार्शियली सैचुरेटेड सॉइल सैंपल बोलते हैं। Determine the degree of saturation. Degree of saturation आपको फाइंड आउट करना है। तो डिग्री ऑफ सैचुरेशन जो होता है वो volume of water over volume of void, volume of water volume of weight, ये डिग्री ऑफ सैचुरेशन होता है। तो देखिए यहाँ पर V दिया गया है, एक साइड W दिया गया है, तो V for volume, W for weight, ये दिया गया है यहाँ पर। तो हमें degree of saturation find out करना है, तो उसको फॉर्मूला वॉल्यूम में ही होता है, volume of water over volume of voids. तो वॉइड्स में ही हमें फाइंड आउट करना है, वॉल्यूम में फाइंड आउट करना है। वॉल्यूम सीसी में आती है, आपको पता है, क्यूबिक सेंटीमीटर या फिर क्यूबिक मीटर में आती है। तो देखिए यहाँ पे अब हमें वॉल्यूम ऑफ वाटर कितना दिया गया है, वॉल्यूम वाटर देखिए यहाँ पे पॉइंट पंद्रह, पॉइंट पंद्रह divide by volume of voids, volume of voids कितना दिया गया है, ये है voids point twenty three four nine. अगर ग्राम में पूछता कोई क्वेश्चन ग्राम में भी होता है तो आपको ये वाली वैल्यू लेनी थी उस टाइम, लेकिन यहाँ पे वॉल्यूम में पूछा तो हमें ये वाली वैल्यू लेनी पड़ रही है। तो यहाँ पर देखिए इसको आप यानी कि डिवाइड करेंगे, जो भी करना है वो कर सकते हैं आप। तो हमारे पास आंसर जो है वो point zero sorry point zero point six three आएगा, एट फाइव, ये आंसर हमारे पास आएगा। आप इसको कैलकुलेट कर सकते हैं, हमारे पास आंसर यही आना चाहिए, यही आएगा भी।
अगला देखिए, in stress block diagram for a rectangular section of simply reinforced beam in a limit state method, the centroid of compression force lies at a distance of dash from the extreme compression fiber. Centroid जो होता है कंप्रेशन फोर्स का वो लाई करता है at the distance of zero point two four two X U from the extreme fibre जो होता है, बाहर का जो फाइबर होता है उससे। तो ये हमारा आंसर बन जाएगा। ये आपको याद करना पड़ेगा, यहाँ पे बाकी और कुछ बताने की जरूरत नहीं है। अब यहाँ पे अगला क्वेश्चन देखिए, the recommended slump range M M में दी गई है सारी वैल्यू एज पर हमारे I S code for hand placed pavement के लिए, हाथों से प्लेस किया हुआ पेमेंट रोड का जो सरफेस होता है उसके लिए कितनी होती है। डिग्री ऑफ वर्केबिलिटी की वैल्यू करेंगे तो बात करेंगे तो वो लो होती है, लेकिन भाई स्लम्प वैल्यू पूछी गई है वो क्या होती है, स्लम्प वैल्यू जो होती है वो कितनी होती है। यहाँ पर आंसर तो वैसे दिया गया है पच्चीस से पचहत्तर ही दिया गया है, होती भी यही है, लेकिन ये और किस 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 के लिए हो सकती है, पच्चीस से पचहत्तर या फिर डिग्री ऑफ वर्केबिलिटी जो है वो लो किस किस के लिए और हो सकती है। तो वो कैनाल की लाइनिंग आपने नाम सुना होगा, कैनाल लाइनिंग जो होती है उसके लिए भी पच्चीस से पचहत्तर एम एम वैल्यू होती है। स्ट्रिप फुटिंग जो होती है उसके लिए भी इतनी ही वैल्यू होती है हमारे पास। हमारे पास जो लाइट सेक्शन का, रेनफोर्स सेक्शन का जो स्लैब होता है लाइट सेक्शन का, उसके लिए भी लाइट बीम जो होता है उसके लिए भी, एंड वॉल्स हो गई हमारे पास, कॉलम हो गया हमारे पास लाइट वेट का, भाई लाइट रेनफोर्स सेक्शन जो होता है लाइट में, एक हैवी भी होता है, हैवी में भी स्लैब बीम भी आते हैं, लेकिन उसके लिए पचास से सौ होती है। ये आप याद रखिए, लाइट की बात हो रही है यहाँ पे, लाइट हैवी, हैवीली, लाइटली, तो ये दोनों चीज़ें अलग अलग है, इसको आप अच्छी तरह से याद कर लीजिए। एंड मास कंक्रीट जो होता है उसके लिए वो पच्चीस से पचासी वैल्यू होती है। तो ये सारी चीज़ें आप याद रखिए भाई, हैवी के लिए कितनी होती है, लाइट सेक्शन के लिए कितनी वैल्यू होती है। अगला देखिए, the sloping floor below and in constitution of the raised crest of weir is known as glacis हम उसको बोलते हैं। जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। अब देखिए क्वेश्चन पूछा गया तो total active pressure due to dry backfill, total active pressure जो होता है किसकी वजह से, ड्राई सूखा बैकफिल जो होता है, एक्टिंग कहाँ पे एक्ट कर रहा है, एच बटे थ्री, हाइट के तीन पर कर रहा है, एक्ट कर रहा है। The base is directly proportional to, जो बेस होगा वो किसके प्रोपोर्शनल होगा, तो वो एच स्क्वायर के प्रोपोर्शनल होगा, एच स्क्वायर के वो प्रोपोर्शनल होता है।
अगला देखिए, the voids ratio for which change the volume, which the change of volume remain constant during shearing is called critical void ratio. Critical void ratio change of volume remain constant, तो उसको आप क्रिटिकल वॉइड रेशियो बोलते हैं। एक डेफिनेशन है, आपको याद करनी पड़ेगी भाई। अगला देखिए, which of the following assumption is use for design of axially loaded compression member के लिए या फिर स्टील के लिए, एक्सियली लोडेड कंप्रेशन स्टील के लिए मेंबर के लिए, तो वो secondary stresses are neglect. Secondary, secondary stress जो होता है वो नेग्लेक्ट किया जाता है। तो यहाँ पर modulus of elasticity is not assume to be constant, तो मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी जो होती है वो एज्यूम ही की जाती है, ये गलत है भाई, एज्यूम टू बी कांस्टेंट, तो ये याद रखिए। सेकेंडरी स्ट्रेसेस जो होता है वो which may be of order even 25 से 40% प्राइमरी स्ट्रेसेस आर नेग्लेक्ट, यहाँ पे नहीं दिया गया है, ये गलत है। सेकेंडरी स्ट्रेस तो नेग्लेक्ट किया जाता है 25 से 40%, लेकिन ये गलत होगा, बाकी इसको ये तो बिल्कुल सही है। ऐसे ही देखिए कितने बड़े बड़े क्वेश्चन जो है वो पूछता है। तो देखिए क्वेश्चन यहाँ पे बोल रहा है कि which of the following statement are true with respect to working from whole to part. देखिए प्लेन टेबल से क्वेश्चन पूछा गया है, तो कौन सा सही होगा भाई? यहाँ पे एक एंड तीन, एक एंड तीन, ये और ये एरर आर मिनिमाइज। मतलब सभी को पता है कि major control points are establish first with higher precision and then the minor control points are establish using less precision. तो देखिए एक एंड तीन बिल्कुल सही पॉइंट है, working from whole to part. आपको पता है कि ये प्लेन टेबल में ही आपको देखने को मिलते हैं। अगला देखिए, the hydro power plant which utilize the minimum flow in a river having no perceptible pondage on its upstream are called. उसको आप रन ऑफ रिवर प्लांट बोलते हैं, रन ऑफ रिवर प्लांट हम बोलते हैं। अब देखिए जो भाई पब्लिक पब्लिक वर्क में जेई वगैरह है, एई है, उसको इसके बारे में पता होगा, होना ज़रूरी है। तो देखिए the form used in public work for measurement book के लिए कौन सी फॉर्म होती है, कौन से नंबर की फॉर्म होती है जो कि पब्लिक वर्क में मेजरमेंट बुक के लिए यूज़ की जाती है, मेजरमेंट बुक के लिए। हमारे पास यहाँ पे ऑप्शन 22 दिया गया है, फॉर्म 22 जो है वो लेबर रोल के लिए यूज की जाती है, लेबर रोल के लिए। 23 बिल्कुल सही बात है, ये मेजरमेंट बुक के लिए यूज होती है, लेकिन 21 जो होती है <clears throat> वो मास्टर रोल के लिए यूज होती है, मास्टर रोल के लिए। एंड 24 जो होती है वो फर्स्ट एंड फाइनल बिल के लिए यूज होती है, फर्स्ट एंड फाइनल बिल के लिए, ये भी देख लीजिए।
अब ये तो कॉमन चीज़ें हैं, पूछी गई है, हमारे इस IS code के अंदर आती है भाई कौन से साइन किससे रिलेट करते हैं, तो यहाँ पे आंसर भी दिया गया है, आप इसको मैंने कई बार इसको आपको बताया है। अब अगला देखिए, the limit beyond which the soil sample continues to dry, the limit beyond which the soil sample continues to dry with no further volume decrease until it's reach the dry state. जब तक वो ड्राई स्टेट में नहीं पहुंचा वो श्रिंकेज लिमिट के नाम से हम उसको जानते हैं। अब यहाँ पे सीक्वेंस में आपको ऐड करना है तो ये यहाँ पे दिया गया है, इसको भी देख लीजिए। अब देखिए यहाँ पे डिज़ाइन मिक्स में हमने किसको ऐड किया था, फ्लाई ऐश को ऐड किया था। अब यहाँ पे किसमें बोल रहा है कि भाई आपको ब्रिक मिक्स में आपको ऐड करना है, तो क्या क्या आपको देखने को मिलेगा, क्या क्या उसमें होगा। तो जब भी आप फ्लाई ऐश को ऐड करते हैं ब्रिक मिक्स में तो उसके एडवांटेज जो होते हैं उससे क्या क्या होता है, एक तो आपकी जो कॉस्ट होती है, कीमत होती है वो कम हो जाती है, उसकी जो दिखावट होती है, बनावट जो होती है, अपीयरेंस जो होता है वो बढ़ जा, अच्छा हो जाता है, इम्प्रूव हो जाता है। वो फायर रेजिस्टेंस जो होती है वो भी बढ़ती है, थर्मल इंसुलेशन जो प्रॉपर्टी होती है वो भी इम्प्रूव होती है, एंड जो ड्राइंग श्रिंकेज होता है वो कम हो जाता है, and also improve strength, strength भी इम्प्रूव होनी ज़रूरी है भाई। एंड जो क्रैक प्रॉब्लम होती है वो कम होती है, परमेबिलिटी भी कम होती है। तो यहाँ पे यही दिया गया है, बाकी तो नहीं दिए गए हैं। ये फायर रेजिस्टेंस बढ़ता है भाई, लेस नहीं होता है। तो थर्ड हमारे पास आंसर होगा, बाकी सारे गलत हैं। अब अगला क्वेश्चन देखिए, the method of proportionaling mostly used for concrete rapid sorry rigid pavement on road construction is called. Method of proportioning जो होता है वो कौन सा होता है भाई? प्रोपोर्शनलिंग या फिर कौन सा IS code जो होता है वो आपको गाइडलाइन प्रोवाइड करता है रिजिड पेमेंट के लिए, कंक्रीट मिक्स डिजाइन के लिए। तो हमारे पास यही IS code है, बाकी कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है कि भाई ये आंसर नहीं होना था। वैसे यहाँ पे तो आंसर आपके सामने ही है कि आंसर ये होगा, लेकिन एग्जाम में इस तरह से टिक थोड़ी होगा, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। अगला देखिए, the application of curing on the prepared concrete result in, the application of curing on prepared concrete result in, क्या रिजल्ट देता है? तो कंप्रेसिव स्ट्रेंथ हमारी बढ़ जाती है भाई, कंप्रेसिव स्ट्रेंथ बढ़ती है। क्यूरिंग जो होती है उसके क्या क्या एडवांटेज होते हैं, उसकी स्ट्रेंथ इंक्रीज होती है भाई। स्ट्रेंथ इंक्रीज होने का आपका मतलब है कि भाई कंक्रीट है तो उसकी कंप्रेसिव स्ट्रेंथ ही इंक्रीज होगी, एंड उसकी इम्परमेबिलिटी जो होती है वो बढ़ती है, ड्यूरेबिलिटी भी बढ़ती है, ये सारी चीज़ें जो है वो बढ़ती है क्यूरिंग करने से।
जिसने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस भी कर लीजिए। अगला क्वेश्चन देखिए, तो total pressure is a force exert by fluid when static mass of the fluid comes in contact with a plane or curved surface. The point of application of total pressure on the surface is known as, उसको हम सेंटर ऑफ प्रेशर के नाम से जानते हैं। एक डेफिनेशन है, याद कर लीजिए। अगला देखिए, the Bhopal gas tragedy 1984 took place due to release of which gas and from which industry? Methane gas जो हुई थी, ऑप्शन वन। ये एक वैसे जीके का क्वेश्चन होना चाहिए, लेकिन फिर भी यहाँ पे इंजीनियरिंग सेक्शन में पूछा गया है। सो, अगला क्वेश्चन देखिए हमारे पास क्या गया गया कि which of the following given option is not a type of water distribution system. Water distribution system में से कौन सा नहीं होता है? ऑप्शन यहाँ पे नहीं है, तो जाहिर सी बात है परपेंडिकुलर सिस्टम नहीं होता है, रिंग सिस्टम भी होता है हमारे पास, जिसको आप सर्कुलर सिस्टम के नाम से भी जानते हैं, ग्रिड सिस्टम भी होता है आपको पता है, रेडियल सिस्टम भी होता है, रेडियल जिसको आप जोनल सिस्टम के नाम से जानते हैं। तो ये सिस्टम होते हैं भाई, बाकी ये परपेंडिकुलर नहीं होता है। तो ऑप्शन वन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, which of the following sources of solid waste has the highest chance of causing infection like hepatitis B and C through skin routes if not handle properly. उसको हैंडल प्रॉपर्ली नहीं करते हैं तो वो बायोमेडिकल, ऑप्शन सी आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, a reversible reaction in which a changed ion in solution is exchange for a similar charge ion electrostatically attached to an immobile solid particle is termed as, तो आयन एक्सचेंज के नाम से हम उसको जानते हैं। एक डेफिनेशन है, इसको भी याद कर लीजिए भाई, डेफिनेशन से भी एग्जाम में क्वेश्चन जो है पूछे जाते हैं। अब अगला क्वेश्चन देखिए, a cantilever beam of length L is subjected to couple M at its mid section, determine shear force at quarter span from the I free end and fix end. तो वही दोनों एंड पर जीरो जीरो होंगे, फिक्स एंड फ्री एंड दोनों पर जीरो ही होंगे। तो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो के लिए इतना ही। नेक्स्ट पार्ट में हम आपके नेक्स्ट फिफ्टी क्वेश्चन डिस्कस करने करेंगे। तो वीडियो काफ़ी लंबी हो गई है, अगर मैं और पचास पचास फिफ्टी वन क्वेश्चन और डिस्कस करूँगा तो वीडियो जो है एक डेढ़ घंटे की बन जाएगी, तो बहुत लंबी हो जाएगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ के नीचे मैं लिंक दे दूँगा, आप उस एप्लीकेशन को डाउनलोड करके जो है वहाँ पर टेक्स्ट बुक पास भी ले सकते हैं। अगर आपको लेना लेना चाहते हैं तो डाउनलोड भी कर सकते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट है वहाँ पर डाउनलोड करने का। मिलते हैं ऐसी ही नेक्स्ट वीडियो के साथ।